आपको प्रमिस किया था कि मैं एक और वीडियो बना के आपको एक टेकनिक सिखाऊंगा जिससे आप जब चाहे तब चुटकी बाजाते हुए अपने अंदर वही जोश उत्सा पैदा कर सकते हैं अपने आपको प्रेरेट कर सकते हैं जो काम आपको करना जरूरी है लेकिन आलश्यक की वज़े से जोश आत्मविश्वास उत्सा वगेरे की कमी की वज़े से जो काम आप कलपे टालते आये थे वही काम आप चुटकी बजाते हुए अपने अंदर जोज आत्म इस्वास पैदा करके वही काम आप कर सकते हो तो वो टेक्निक जिसे कहते हैं सर्कल ओफ एक्सलेंस वो टेक्निक मैं आप से आद शेयर कर रहा हूँ आपको क्या करना है दस मिनिट के लिए कोई आप ऐसी जगाबे खड़े रहे जाएं जहां पर आपको कोई डिस्टर्ब न करें और आपको क्या करना है आप जहां खड़े हैं आपको ऐसा इमेजिंग करना है कि आपके आगे फर्ष पर एक सर्कल बना हुआ है मान लिजे अवकाज से उर्जा का एक स्तोत्र जमिन पर गिर रहा है और आपके आगे फर्ष पर उर्जा का एक सरकल बन रहा है आप यदि चाहें तो उस सरकल के अंदर किसी रंग की कल्पना भी करें कि उस उर्जा में कोई कलर कोई रंग प्रवाही रूप में है ऐसा आपको सुचना है और फिर आपको एक लंबी घहरी सी सांस लेकर अपनी आँखे बंग करके अपने जीवन की किसी ऐसी घटना को याद करना है जब आपने जोश, आत्मईश्वास, इतियादी का अनुभव किया था और जब आप उस घटना को याद करोगे तो सिर्फ माहज याद नहीं करना है लेकिन आपको अपनी पाँचों सैंसिस का, पाँचों अंद्रियों का उपयोग करना है आपने उस वक्त क्या देखा था, क्या सुना था, क्या महसूस किया था उसी तरह से आप उस पूरी घटना को मांशिक रूप से दुबारा जीना है और जब आप उस गटना को इस तरह से दोबारा माशिक रूप से जी ओगे तो स्वभास एक यिश्वास के तो घेख आप इस बात है आपने उस वक्त जो जोश आत्मोईश्वास के पिक अवस्था को आप अनभौति पिक अवस्था जाते हुए आपको एक कदम आगे उस सरकल में चले जाना है और सरकल में जाने के बाद अपने अंदर अपने शरीर के अंदर सर से लेकर पैर तक उस सरकल में कलर को आपको अपनी रगों में अपने शरीर में पैर से लेकर सर तक बहता हुआ मैसूस करना है यदि आप चाहे तो वो जो शरीर में आपकी रगों में उर्जा बह रही है उस कलर के रुप में आपको यह आवास की भी ना कर सकते हैं जैसे हमिंग सांड वग्यारा तो इस तरह से आप अपने शरीर के अंदर जो नियूरिल पाथवेज आतनों इस्वास और उर्जा की अनुभूति कराते हैं उ और जिस तरह से आप यह अनुभूति करोगे आप देखोगे कि आपके शरीट के अंदर आप और जोश उसा के उर्जा के संचार का अनुभू करती हो और फुरी देर के बाद जब यह अनुभूति कम हो जाएं तो एक कदम पीछे लेके सरकल के बाहर चले जाएं यही प्रक्रिया को दुबारा एक बार दोहरा है फिरसे उसी गचना को या को और घटना को भी आप याद कर सकते हैं जब आप आपने छोस अप्रो इश्वास उर्ज करतिया का उनुगोग किया था फिरसे उसी गचना आंवे आपने जोश आतोईश्वास औरजा की पिक अवस्थाको आप अफ करते हो जेद包括 बार चुट की बाजाते हुए उस सर्कल में चले जाए और अपने शरील के अंदर को अपने शरील giàно कोат। प्रक्रिया को तीसरी बाहर दोरना है और तीसरी बाहर जब आप चुटकी बाजाते हुए सरकल में जाते हैं तो अपने आपको उस भविश्य के सिती में देखें, महसुस करें जब आपको इसी प्रकार के आत्मविश्वास, उस्साह, उर्जा वगरे की जरूरत पढ़ने वाले हैं और आप अपने ही मन को एक आदेश दें, कि भविश्य में जब कभी भी मुझे इस उर्जा आत्मविश्वास की जरूरत पढ़ें, तो इस चुटकी की आवाज के साथ मुझे इस आत्मविश्वास और उर्जा की अनुभोती कराएं जसके मैं पहले कई बार कह चुका हूँ, मन को कल्पना और वास्तविटा में अंतर पता नहीं है मन आपकी कल्पना को ही वास्तविटा समझ कर प्रतिक्रिया करता है, आपके दिमाग को आदेश देता है और आपका दिमाग मन के आदेश के हिसाब से काम करता है और उर्जा आत्म इस्वास की अनुभुती के लिए आपके शरीड में जो भी हर्मोन्स पैदा होना जरूरी है दिमाग आदेश देता है उस नियूरल पाचिवस के जरीए और आपके शरीड के भीतर वो उर्जा आत्म इस्वास की अनुभुती आपको कराता है मुझे यकीन है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा आप इसे लाइक करेंगे और यदि आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर इससे सब्सक्राइब करिए और साथ में कई ऐसे लोग हो सकते हैं जिनको आप ये वीडियो शेर करना चाहेंगे उनके जीवन में बदलाव लाने का श्रेय आप प्राप्त करना चाहेंगे तो आप बिल्कुल अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेर भी करिए तन्यवाद, तेंक्यू